स्टूडेंट्स, आज हम आपका एक TEST डाल रही हूँ मैं आपके लिए, मतलब फाइव क्वेश्चंस हैं, आपको उनके आंसर राइट करने हैं। फर्स्ट जो क्वेश्चन है आपका क्या है कि how many hours of sleep are important for your body, यानी कि हमारी बॉडी के लिए तुम्हें मतलब कितना सोना चाहिए, कितने घंटे हमें सोना चाहिए, उसका आपको आंसर यहाँ पर राइट करना होगा। सेकंड क्वेश्चन है कि write any two healthy habits, ऐसी कोई भी मतलब दो हैबिट्स के नाम लिखिए जिससे आप स्वस्थ रहते हैं, हेल्दी हैबिट्स के हाँ, टू लाइन्स में आपको बतानी है। थर्ड है हमारा what are the three magic words. Three magic words कौन कौन से होते हैं, मैंने आपसे चैप्टर में पढ़ाया था, अब आप सोच कर बताएंगे कि क्या कौन से मैजिक वर्ड्स होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is a balance diet. Balance diet क्या होती है, एक संतुलित आहार क्या होता है, उसके बारे में आपको बताना है। आपको हिंट दे देती हूँ बैलेंस डाइट के लिए क्या होता है बैलेंस डाइट, जिसमें हमें क्या, आ, आ, जिससे कि जो हमारी बॉडी में संतुलित आहार जो होता है वो होता है जिसमें सभी न्यूट्रिएंट्स होते हैं, प्रोटीन होती हैं, विटामिन्स होती हैं, कार्बोहाइड्रेट्स वगैरह सब कुछ होता है जिसमें, वो हमारी बैलेंस डाइट होती है। बैलेंस डाइट में हमें मैंने एक वर्ड लिखवा था कि, आ, मिल्क जो होता है वो बैलेंस डाइट है। यदि आप कुछ भी नहीं खाते हैं तो मिल्क पीते हैं तो सब ये मान के चलिए कि आपको हर एक मतलब जितनी आपकी न्यूट्रिएंट्स प्रोटीन्स वगैरह हैं वो सब आपको मिल रही हैं। ओके डियर स्टूडेंट्स, अब आपको उसकी डेफिनेशन राइट करनी है। Why should we wash fruit and vegetable before eating, हमें अपने जो फल और सब्जियां हैं उन्हें खाने से पहले क्यों धोना चाहिए, ये आपको राइट करना होगा। ओके डियर स्टूडेंट्स, क्यों धोते हैं आप, अपने हाथ भी धोते हैं जैसे खाना खाने से पहले, और आप अपने जब सब्जियां वगैरह जो भी बाहर से जो भी कुछ लेके आते हैं उसे धोते हैं, जो पैकिंग में नहीं होती है, ये सब हमारा किस में आता है, इसके, अ, जो हेल्दी हैबिट्स जो हैं उसी के अंतर्गत ये चैप्टर है आपका, मतलब ये क्वेश्चन है, आपको राइट करना है। अब आपके ये जो फाइव क्वेश्चंस हैं टेन मार्क्स के हैं, टू टू मार्क्स का पर क्वेश्चन। अब आपको इनके आंसर राइट करने हैं या व्हाट्सएप पे या सेंड कर सकते हैं, या नहीं तो व्हाट्सएप पे नहीं करेंगे तो आप जब भी आपकी क्लास ओपन होंगी आप सारे TEST जितने भी मैं आपके अब TEST लूँगी वो सब आप क्या करेंगे, राइट मतलब कि एक अलग से वो बनाएंगे, अपनी फाइल बनाएंगे, उसमें TEST पेपर रखेंगे और जब भी क्लास ओपन होती है तो मैं आपके सारे TEST चेक करूँगी। ओके डियर स्टूडेंट्स, अब आपको मैं बता देती हूँ कि मैं कल आपका, अ, टिक द करेक्ट का TEST, कल I mean to next video में tick the correct, fill in the blanks, true false और क्वेश्चन आंसर जितने भी मैंने चैप्टर कराए हैं उनमें से किसी का भी मैं TEST आपका ले सकती हूँ। एक बार रिवाइज कर लेना सबको और, अ, देख लेना है कि मतलब किस किस में क्या क्या होगा। एक एक का क्वेश्चन होगा, मतलब मान के चलो एक चैप्टर से, तो आपको सिर्फ देखने हैं कि कौन कौन से, अ, चैप्टर में क्या क्या क्वेश्चन है, समझना है। ये नहीं है कि तुम रटोगे उन्हें कि रट्टा लगाना है, आपको रटना नहीं है, समझना है कि मैम ने क्या क्वेश्चन पूछा है, हमें इसका क्या आंसर राइट करना है। Okay dear students, thanks.